ए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे इस YouTube channel पे। और आज हम बात करेंगे कि speed dial Kya hota hai, इसका यूज़ कैसे करते हैं और इसका यूज़ क्यों किया जाता है। आपने बहुत बार सुना होगा, अपने किसी नंबर को speed dial पर लगा लीजिए, तो ऐसा क्यों कहा जाता है, आइए जानते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे कि मैंने एक नंबर speed dial पर लगा रखा है। मैं कॉलिंग पर जाऊंगा और यहाँ पर मैंने दो नंबर पर speed dial लगाया हुआ है, तो मैं दो नंबर को प्रेस करके रखूँगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक एक कॉलिंग लग जाएंगी। तो इसे ही हम speed dial कहते हैं। जैसे कि देखो मैंने क्या किया, दो नंबर को प्रेस करके रखा और उसके तुरंत बाद कॉल लग जाएगा जिस नंबर को आपने speed dial पर लगा रखा है। आपको पूरा नंबर डायल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं बताता हूँ इसका क्या काम है। जब आपको किसी एक व्यक्ति को बार-बार कॉल करना पड़ता है, ये इमरजेंसी के वक्त भी काम आता है। अगर आपका कुछ होता है तो आप अपने घर वालों का नंबर इसमें सेट कर सकते हैं, ताकि आप किसी भी नंबर को एक बार प्रेस करें और आपका कॉल घर वालों को लग जाए। अब मैं एक और नंबर speed dial पर लगा के दिखाता हूँ। सिंपली आपको किसी भी एक नंबर को प्रेस करके रखना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर पाँच नंबर को प्रेस करके रखता हूँ और आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर लिखा है there is no contact assign to this speed dial number, tap OK to assign one now. इसे ओके कर देना है। अब इसमें से किसी एक नंबर को सिलेक्ट करना है जिसे आप बार-बार कॉल करते हैं। मैं यहाँ पर ए वाला कॉन्टैक्ट सिलेक्ट करता हूँ जो कि मेरे बड़े भाई का नंबर है। ए मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब देखो सिंपली मैं यहाँ पर पाँच नंबर को प्रेस करूँगा और मेरे बड़े भाई को कॉल लग जाएगा। अब जब भी मुझे मेरे भाई को कॉल लगाना पड़ेगा तो सिंपली मैं पाँच नंबर को प्रेस करके रखूँगा और ऑटोमेटिक कॉल लग जाएगा मेरे बड़े भाई को। तो इस फीचर्स का आप भी लाभ उठा सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.